2 जून 2023 को ओडिसा के बाला सोग डिस्ट्रिक्ट में तीन ट्रेन के टकराने से बहुत बड़ा एक्सी टेंक्ट हो गया था, जिसमें 15 कोचीस में सफर करने वाले लगभग, हजार से जादा लोग इंजर्ड हुए, और कुछ की तो डेथ भी हो गई, पर ये सब हुआ कैसे, क् कुछ जानेंगे इस वीडियो में, साथ में ये भी बात करेंगे, कि जिनकी डेथ हुई है, उनके परिवार वालों को कितने रूपे दिये जा रहे हैं, कितने लोगों की डेथ हो चुकी है, और इतना सब होने के बाद भी, politicians कैसे इस situation को भी, एक political agenda बना रहे हैं, अगर एक एक ट्रेन खड़ी की जा सके, मतलब, अगर एक एक ट्रेन आ रही हैं, और पीछे वाली ट्रेन की स्पीड बहुत त्रेन, तो जो कमी स्पीड वाली ट्रेन होती है, वो लूप ट्रेक पर खड़ी हो जाती है, ताकि पीछे वाली हाई स्पीड वाली ट्रेन जा सके, लेकिन इस बार एक्सिटेंक्ट इसले हुआ, क्यूकि जो माल गाड़ी ट्रेक पर आ रही थी, वो लूप ट्रेक पर तो खड़ी ह पर जो पैसेंजर ट्रेन 128 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ रही थी और उसे सीधा जाना था वो भी लूप ट्रेक में घुस गई क्यूंकि ट्रेक का डिरेक्शन लूप ट्रेक की तरफ मुड़ा हुआ था और उससे थोड़े समय पहले लोको पाइलेक को ग्रीन सिगनल द ँपाए और ट्रेन जाकर आगे मालगाडि में तकरा घए और तभी उपर वॉले एक ट्रेक पे एक और ट्रेन जा रही थी और ये तीनों ट्रेन एक दूसरे पर चढ़ गई और एकशिगन्ट हो गया एक ये भी बात है कि कि इससे भी एक बहुत बड़ा हाथसा होने से कल गया, पर जब सरकार ने कवच सिस्टम बनाया था, तो वो इस ट्रेन में लगा क्यों नहीं है, बहुत लोगों का कहना है कि अगर क्रेन में कवच सिस्टम होता, तो एक्सिटेंग्ट होने से बच जाता, और इसी वज़ासे सिर्फ एक एक्सिटेंग्ट होने के चांसिज हैं, मतलब नो एक्सिटेंग्ट, और कवच का मोटीव भी यही था, कि इंडिया में जीरो ट्रेन एक्सिटेंग्ट हो, तो फिर अब रेलवे मिनिस्टर ने अपनी बात क्यों बदल दी, तो देखो कवच का काम है, कि अकर दो ट्रेन आमने सामने आ रही हो, या फिर रेग लाइट हो, तो यह आक्टोमेक्टिकली ट्रेन को रोग देता है, और जब ट्रेन लूप ट्रेक में गई, और ट्रेन की स्पीड 120 km पर आवर की होने की वज़ा से, इस ट्रेन और मालगाडी के बीच में इतना दिस्टेंस और ट कवच सिस्टम क्यों नहीं है, दो हजार एक्टिकली ट्रेन की वज़ा से हुए हैं, जैसे कोई ट्रेन के बीच में आ गया, या फिर ट्रेन से नीचे गिर गया, तो इसका मतलब यह ही है, कि ट्रेन की सेफटी पर ध्यान नहीं दिया जा रहा, और ना ही सारी ट्रेन में पी के नेता, न्यूस चैनल पर आकर लड़ने लगे, कि रेलवे मिनिस्टर रिजाइन करेंगे या नहीं, पॉलिक्टिशेन्स न्यूस चैनल पर बैक्ट कर सिर्फ यह कह रहे थे, कि रेलवे मिनिस्टर को हटाओ, और मीडिया सिर्फ यह बता रही थी, कि जिन लोगों की उनके परिवार वालों को कितने रुपे दिये जाएंगे, उन्हें लोगों की जान से कोई मतलब नहीं है, अभी तक ऑफिशली 281 लोगों की डेथ हो चुकी है, और हजार से जादा लोग इंजर्ड हुए है, पर मीडिया अभी भी यह न्यूस दे रहा है, कि डेक बॉड़ हैं, और लास्ट बात, कि डेलवे के मिनिश्टर को रिजाइन करना चाहिए या नहीं, तो ये तो इन्वेस्टिकेशन पर डिपैंड करता है, कि डेलवे मिनिश्टर को ये बात पता थी कि एक्सिचेंग्ट हो सकता है या नहीं, पर अभी ये वो टाइम नहीं है कि डेलवे किक रिपोर्ट के हिसाब से पिछले 10 साल में 2.6 लाग डेथ सिर्फ ट्रेन एक्सिजेंक्ट की वज़े से हुई है और 2012-2013 में एवरेज 25,000 के करीब डेथ ट्रेन एक्सिजेंक्ट से हुई थी और फिर 2017 में ये नंबर थोड़ा नीचे आया और फिर 2020 में कोविक की वज़े से ये नंबर 12,000 के करीब पहुच गया था रेलवे ट्रेक पर बहुत लोगों की फैमिलीज रो रही हैं बहुत लोग दुखी हैं आजपास के लोग इंजल लोगों को खून दे रहे हैं और उनकी जान बचा रहे हैं एक्सिजेंक्ट के बाद पीम मोदी भी वहाँ पर गए औ और ट्रेन एक्सिजेंक्ट हुआ कैसे ये भी फता चला होगा